सुबह के ब्रेकफास्ट में सिर्फ एक कटोरी ये हेल्दी डाइट आप खा लोगे तो दिन भर सारे विटामिन्स और सारी एनर्जी आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे हमने ले लिए हैं मूंग मूंग दाल और मोठ। तो ये आपको बाज़ार में आसानी से मिल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे खड़ी मूंग दाल है, बिल्कुल खड़ी लेना है। तो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप इसे हमने अच्छे से वॉश करना है और एक बाउल में इसे डाल देना है भिगो के। अब इसी तरीके से हम मोठ भी ले लेंगे, उसे दूसरे बाउल में शिफ्ट कर देना है इस तरीके से। और आप चाहे तो एक्स्ट्रा की आप चीज़ें ले सकते हैं, चने भी ले सकते हैं आप। तो हमने यहाँ पे हरी मूंग और मोठ दोनों ले ली है। इसे भिगो के हम चार से पाँच घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि ये हल्के से फूल जाए। तो देखिए इस तरीके से हमें इसे छोड़ देना है। यहाँ पे पाँच घंटे हो चुके हैं। तो ये देखिए कितने अच्छे से फूले फूले हो चुके हैं। जो एक्स्ट्रा का पानी है इसका हम सारा निथार देंगे। याद रहे बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं रहना है, सारा पानी आपको निथार देना है। अब यहाँ पे दोनों को हम मिक्स करके एक बाउल में रख देंगे। रात भर के लिए आपको इसे छोड़ देना है। आप ऐसे ही इसकी सब्जी दाल बना सकते हैं, ये भी काफ़ी फ़ायदेमंद है, लेकिन हम रात भर के लिए इसे ऐसे ही ढक के छोड़ देंगे। तो इसमें जो हल्की हल्की सी कोम आएगी वो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, बहुत सारे रोगों में फ़ायदा करती है और बच्चों और बड़ों के लिए और रोगी के लिए तो खासकर बहुत फ़ायदा करती है। देखिए रात भर के लिए हमने छोड़ दिए थे, अब सुबह इसे देखते हैं तो बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं है और ये गर्म के मारे कितनी अच्छी सी कोम निकल गई है बहुत ही जल्दी। और ज़्यादा आपको कोम चाहिए तो और दो चार घंटे आप छोड़ सकते हैं। तो ये परफेक्ट बन चुकी है, बहुत ही हेल्दी है। आप इसे आप ऐसी कच्चे इस्तेमाल करेंगे तो बहुत फ़ायदेमंद होगी, या फिर आप इसे तेल में हल्के से फ्राई भी कर सकते हैं। यहाँ पे एक बाउल में हमने सारी ले लेना है और अब इसमें हम हल्का सा इसको सलाद बना लेंगे। तो बिल्कुल बारीक कटा हुआ प्याज डाल देना है और बारीक कटा हुआ टमाटर। आप चाहे तो इसमें खीरा भी ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे चुटकी भर हमने नमक डाल दिया है इसमें। यहाँ पे हमने ले लिया है बारीक कट किया हुआ सेब। इससे टेस्ट भी बढ़ता है और काफ़ी हेल्दी होता है। अब डाल देंगे बारीक कट किया हुआ हरा धनिया और इसमें डाल देंगे चाट मसाला।
तो देखिए इसे मिक्स कर देंगे अच्छे से और इसे आप बिल्कुल इस तरीके से इस्तेमाल करें, सेवन करें। और बिल्कुल प्रोटीन से भरपूर ये सैलेड बहुत ही आसानी से बनता है और बहुत कम सामान से बन के रेडी होता है। तो आज की ये हेल्दी डाइट रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, चैनल को शेयर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thanks for watching this video.